हिंद, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। रक्षा मंत्रालय को बड़ा झटका लगा है। हाल ही में जस्टिस धर्मचंद चौधरी जी का स्थानांतरण एफटी चंडीगढ़ से एफटी कोलकाता किया गया और इसमें रक्षा मंत्रालय के अधिकारियों का हस्तक्षेप था, यानी उनका इन्वॉल्वमेंट था। इसके बाद एफटी प्रिंसिपल बेंच दिल्ली ने उनका ट्रांसफ़र कोलकाता कर दिया और साथ ही साथ ऑनररी नायब सूबेदार को पेंशन के मामलों को लेकर रक्षा मंत्रालय ने इसके खिलाफ पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट में अपील कर दी, क्योंकि जस्टिस धर्मचंद चौधरी जी ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट और साथ ही साथ non bailable arrest warrant MoD के अधिकारियों के खिलाफ जारी किया था। लेकिन पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने भी इस कार्रवाई को जारी रखा। तो क्या अब रक्षा मंत्रालय पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के जज साहब का भी ट्रांसफ़र करेगा? इसी बात पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। एक खबर आई है कि पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने उन्हीं अधिकारियों के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई को जारी रखा है और नोटिस जारी कर दिया है। तो देखिए, खबर के अनुसार non compliance with FT order on pension, Punjab and Haryana high court issues contempt notice to senior defence ministry officials. The Punjab and Haryana High Court has issued a contempt notice to Alka Sharma, Principal Integrated Financial Advisor at the Ministry of Defence, and Major General Ashok Singh for allegedly not complying with the order of FT Chandigarh to give penal amount to a retired Naib Subedar. यानी जो नायब सूबेदार ने केस किया था तो पेंशन तो मिल गई, लेकिन जो बीच का पीरियड था जिसपे पेनल इंटरेस्ट मिलना था वो इंटरेस्ट रक्षा मंत्रालय और पीसीडीए ने पे नहीं किया। इसके बाद जस्टिस अरविंद सिंह सांगवान ने MoD को नोटिस जारी किया, जिसके बाद एएसजी ने इस बात को एक्सेप्ट किया और कुछ समय मांगा कि हम जल्द ही नोटिस फाइल कर देंगे। According to the plea, the principal amount was disbursed as per the FT Chandigarh bench order to the petitioner, but the penal interest was not paid. Thereafter, a suo motu action, FT issued bailable warrant against Major General Ashok Singh and Alka Sharma, Principal Integrated Financial Advisor. जो बात हमने पहले समझी कि जो मेन अमाउंट था, जितना भी एरियर था, वो तो जारी कर दिया, लेकिन जो बीच इंटरवल का पेनल इंटरेस्ट देना था पेंशनर को, वो जारी नहीं किया। इसके लिए एफटी ने मेजर जनरल अशोक सिंह और अलका शर्मा जो प्रिंसिपल इंटीग्रेटेड फाइनेंशियल एडवाइजर है, उनको बेलेबल वारंट जारी किया था।
इसके बाद भी अब तक उसको पेनल इंटरेस्ट नहीं दिया गया है। The suo motu proceedings of AFT was challenge by the union in high court and the ASG submitted that the due interest will be paid by the end of August 23। जब ये बेलेबल वारंट पहुंचा तो उसके बाद एएफटी चंडीगढ़ के आदेश के खिलाफ Punjab and Haryana हाई कोर्ट में अपील की और एएसजी ने कहा कि हम जल्द ही पेनल इंटरेस्ट दे देंगे और अगस्त 2023 तक हमें समय दीजिए। Affidavits were also filed the alleged contemners, जो कंटेमनर्स थे उनकी तरफ से एफिडेविट भी फाइल किया कि हम पेनल इंटरेस्ट दे देंगे। Considering the undertaking, the plea was disposed of stating that the suo motu action and warrant will be kept in abeyance and in the case the undertaking is not complied with then AFT shall be at liberty to proceed further, stated the petition. High court ने कहा चलिए कोई बात नहीं, बेलेबल वारंट और कंटेम्प्ट की कार्रवाई को स्थगित करते हैं और यदि आप दिए गए समय में इंटरेस्ट पे नहीं करते हैं तो फिर एएफटी चंडीगढ़ को अधिकार रहेगा कि वो आगे एक्शन ले। तो इसके बाद ये कार्रवाई चलती रही और एएफटी ने बार-बार नोटिस भी जारी किए। इसके बाद 15 सितंबर को जब मामला सुनवाई के लिए आया तो उस समय जो MoD के ऑफिशियल हैं उनकी ओर से जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं एडवोकेट, उन्होंने एएफटी में कहा कि इस केस को एएफटी चंडीगढ़ से एएफटी प्रिंसिपल बेंच दिल्ली में ट्रांसफ़र कर दिया गया है क्योंकि अलका शर्मा ने इसके लिए एप्लीकेशन लगाई थी। आगे फिर इसमें क्या हुआ, the petition alleges that the entire case was transferred without giving notice to the petitioner and the other 686 applications just to save one officer who is prima facie guilty of willfully disobeying the order passed by AFT Chandigarh bench and also bench of undertaking given by them at Punjab and Haryana High Court Chandigarh. The entire case was transferred from AFT Chandigarh to Principal Bench New Delhi. यानी एक अफसर को बचाने के लिए और इसके साथ साथ छः सौ छियासी एप्लीकेशंस थी ऑनररी नायब सूबेदार की, उनके हकों पर लात मारते हुए इस केस को एएफटी चंडीगढ़ से AFT principal bench Delhi transfer कर दिया और किसी भी पेटिशनर को नोटिस नहीं दिया कि आपका केस प्रिंसिपल बेंच में ट्रांसफ़र किया जा रहा है। यानी तानाशाही खूब हुई है और किसने की, जो MoD के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने, कि पूरा का पूरा केस ही प्रिंसिपल बेंच में ट्रांसफ़र करवा लिया ताकि कोई ना उनको नोटिस दे, ना कोई कंटेम्प्ट की कार्रवाई के करे। और एएफटी प्रिंसिपल बेंच दिल्ली में जो वहाँ पर बैठे हैं जज साहब वगैरह, वो जैसे MoD कहेंगे वैसे ही करेंगे। तो इस प्रकार ये मामला प्रिंसिपल बेंच में पहुँच गया।
अब Punjab and Haryana high court ने इस मामले को फिर से उठाया और 13 मार्च 2024 को सुनवाई के लिए लिस्ट किया है। साथ ही साथ दोनों अधिकारियों को, मेजर जनरल साहब को और अलका शर्मा को आदेश जारी कर दिया है, नोटिस जारी कर दिया है कि आपके खिलाफ अब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई क्यों नहीं किया जाए। अब उनको आना पड़ेगा पंजाब एंड हरियाणा को हाई कोर्ट में और वहाँ पे उनको अपनी बात रखनी पड़ेगी कि आपने इतना बड़ा खेल पेंशनर्स के खिलाफ क्यों खेला। तो फिर वही बात कि एफटी चंडीगढ़ के जज साहब ने जब कंटेम्प्ट की कार्रवाई शुरू की तो उनका स्थानांतरण एफटी कोलकाता कर दिया गया। तो Punjab and Haryana high court के जज साहब ने जब वही कार्रवाई को आगे बढ़ाया है तो इनका ट्रांसफ़र MoD कहाँ पे करेगी, ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है। क्या अब Punjab and Haryana high court के जज साहब का ट्रांसफ़र करने का अधिकार रक्षा मंत्रालय के पास है? बिल्कुल नहीं है। जबकि एफटी के जजेज का जो ट्रांसफ़र करने का अधिकार एफटी प्रिंसिपल बेंच के जज साहब के पास में है, जो अध्यक्ष है उनके पास में होता है और वो डायरेक्टली रक्षा मंत्रालय के तहत काम करते हैं, इसलिए उनका तो ट्रांसफ़र कर दिया, लेकिन इन जज साहब का ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे और कंटेम्प्ट ऑफ, ऑफ कोर्ट की कार्रवाई को झेलना पड़ेगा। तो इस प्रकार जो सुप्रीम कोर्ट में पूरी घटना हुई कि एक बार स्टे लगा डीसी चौधरी साहब के ट्रांसफ़र पर, उस पर बाद हट गया, लेकिन मामला हमेशा ध्यान में रहता है, दिमाग में रहता है। उस बात की जो खींच है वो अब Punjab and Haryana high court के जज साहब ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई के लिए नोटिस जारी करके निकाली है। अब अलका शर्मा जी और मेजर जनरल साहब Punjab and Haryana high court में आके बता देंगे कि वो पेंशनर्स के साथ में धोखा क्यों कर रहे हैं। तो ये थी एक अपडेट जो कि Punjab and Haryana high court से आई है कि रक्षा मंत्रालय के अधिकारियों के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई के लिए नोटिस जारी हो चुका है और ये मामला अब रुकने वाला नहीं है। पेनल इंटरेस्ट के लिए 30 अगस्त 2023 तक पेमेंट करने के लिए एफिडेविट दायर करने के बाद भी आज अक्टूबर ख़त्म होने जा रहा है, अभी तक पेनल इंटरेस्ट नहीं दिया। यानी सरकार इस मामले को पहले हाई कोर्ट में फिर सुप्रीम कोर्ट में घसीटना चाहती है और पेंशनर्स के हकों को मारना चाहती है। आपका इसके बारे में क्या कहना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखें। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में आपसे जुड़ी हुई इसी प्रकार की एक और जानकारी के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.